लाखों ठोकरों के बाद भी संभलता रहूँगा मैं, गिर कर फिर उठूँगा, चलता रहूँगा मैं। बार बार और हर बार किस्मत से नहीं, मेहनत से नसीब अपना बदलता रहूँगा मैं। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है तेरह अक्टूबर और देखेंगे आज के पूरे करेन्ट अफेयर्स, साथ ही हर क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी बताऊंगा जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आप ये पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए, लास्ट में क्वेश्चन पूछूंगा उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल के लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँ, उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पर बनाई गई करेन्ट अफेयर्स वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। दोस्तों ये चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको इसी तरह डेली मॉर्निंग में पाँच बजे करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ मिलती रहे। ठीक है दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वीडियो लास्ट तक जरूर देखें। किस शहर में देश का पहला इंडिया इजराइल इनोवेशन सेंटर खोला गया है? दोस्तों देश का पहला इंडिया इजराइल इनोवेशन सेंटर खोला गया है कर्नाटका की राजधानी बेंगलुरु में। ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आपको बता दें कि बेंगलुरु में देश का पहला इंडिया इजराइल इनोवेशन सेंटर एक उद्यमी प्रौद्योगिकी केंद्र लॉन्च किया गया है और भारत में इजरायली कंपनियों के प्रवेश की सुविधा के लिए एक महत्वपूर्ण कदम है और दोनों देशों के बीच स्थानीय साझेदारी और संयुक्त उद्यम बनाने का लक्ष्य रखता है। ठीक है, इसके अलावा आपको बता दें कि उद्यमशीलता, विक्रेताओं, परामर्श और गैर औपचारिक सामुदायिक विकास के साथ साझेदारी का समर्थन करने के लिए एक पारिस्थितिक तंत्र का प्रदान करेगा जो विभिन्न कार्यक्षेत्रीय कंपनियों और व्यापार प्रौद्योगिकी निवेशकों और ग्राहकों को कवर करने में सहायता करेगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे बात हो रही है बेंगलुरु की, तो बात करें कर्नाटका की राजधानी बेंगलुरु, कर्नाटक की बात करें तो दोस्तों कर्नाटक में रमन अनुसंधान संस्थान स्थित है। ठीक है, रमन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? कर्नाटक में। भारत का सिलिकॉन वैली कहा जाता है, भारत का सिलिकॉन सिटी कहा जाता है। और इसके अलावा आपको बता दें दोस्तों कि पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र भी स्थित है ये कर्नाटक में। और यहाँ का जो प्रसिद्ध लोक नृत्य है कर्नाटक का, वो बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, यक्षगान। यक्षगान किस राज्य का लोक नृत्य है? तो ये दोस्तों कर्नाटका का। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। और बांदीपुर राष्ट्रीय पार्क, बांदीपुर राष्ट्रीय पार्क कहाँ स्थित है? ये कर्नाटक में स्थित है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे ऊंचा झरना जोग या गरसोप्पा झरना भी इसको कहते हैं, ये स्थित है कर्नाटक में ही। और गवर्नर है कर्नाटका के वाजूभाई वाला और यहाँ के सीएम एच डी कुमार स्वामी। ठीक है, तो किस शहर में देश का पहला इंडिया इजराइल इनोवेशन सेंटर खोला गया है? कर्नाटक की कैपिटल बेंगलुरु में। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे अगर बात करें इसराइल की दोस्तों, तो इसराइल की राजधानी है जेरूसलम। करेंसी क्या है, मुद्रा क्या है? Israeli new shekel, Israeli new shekel. और यहाँ के जो वर्तमान में पीएम है, मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम में जरूर पूछा जा सकता है, इसराइल के पीएम है बेंजामिन नेतन्याहू। ठीक है, बेंजामिन नेतन्याहू वर्तमान में इसराइल के पीएम है। तो किस शहर में देश का पहला इंडिया इजराइल इनोवेशन सेंटर खोला गया है? ये खोला गया बेंगलुरु में। ये फैक्ट आपको याद रखना। इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में एक्स्ट्रा फैक्ट शेयर करता हूँ, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखा करें दोस्तों। ठीक है, और वीडियो अच्छा लगा करे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करें उत्साहवर्धन बढ़ाने के लिए। टारगेट रखते हैं आज बाईस हज़ार लाइक का, तो फटाफट वीडियो लाइक करके टारगेट जरूर पूरा करें, वीडियो सपोर्ट करें। चलिए अगला क्वेश्चन है, एसबीआई ने मानव संसाधन विकास के लिए नेपाल के किस बैंक के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए एनबीआई। आपको बता दें कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी एसबीआई ने मानव संसाधनों के विकास के लिए काठमांडू स्थित नेशनल बैंकिंग इंस्टीट्यूट यानी एनबीआई का फुल फॉर्म क्या है, नेशनल बैंकिंग इंस्टीट्यूट के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। और समझौता ज्ञापन के तहत जो है एसबीआई की रणनीतिक प्रशिक्षण इकाई एनबीआई के मानव संसाधन विभाग के परिवर्तन की सुविधा के लिए शिक्षा, प्रशिक्षण और विकास प्रदान करेगी। ठीक है, इसके अलावा बता दें कि एसबीआई ने शिक्षा, प्रशिक्षण और अनुसंधान प्रदान करने के लिए एनबीआई के मानव संसाधनों के विकास के लिए पारस्परिक रूप से लाभकारी सामरिक गठबंधन स्थापित करने के लिए एनबीआई के साथ तीन वर्षीय एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों बात हो रही है एसबीआई की, यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की। इससे रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आपको सारे फैक्ट बता देता हूँ जो एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। सबसे पहले तो आपको बता दें कि वर्ष 1921 में तीन प्रेसिडेंसी बैंकों जैसे bank of Bengal, bank of Bombay और बैंक ऑफ मद्रास को मिलाकर इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी और जिसका राष्ट्रीयकरण 1 जुलाई 1955 को किया गया था। ठीक है, तो इसका राष्ट्रीयकरण करके एसबीआई नाम हो गया था 1 जुलाई 1955 को। ये फैक्ट आपको याद रखना, एसबीआई की स्थापना और राष्ट्रीयकरण 1 जुलाई 1955 को। ठीक है, और राष्ट्रीयकरण के बाद इसको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाने लगा था। एसबीआई के एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा था एग्जाम में, एसबीआई के वर्तमान चेयरमैन कौन है? वो रजनीश कुमार। ये बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना, ठीक है, आप सबको पता भी हो, मैं कई बार रिपीट कर चुका हूँ। एसबीआई के चेयरमैन रजनीश कुमार। एसबीआई का हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट बार बार पूछा जाता है, देश का सबसे बड़ा कॉमर्शियल बैंक कौन सा बैंक है? तो ये है एसबीआई, सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक, देश का सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक भी है SBI, state bank of India. तो दोस्तों एसबीआई ने मानव संसाधन विकास के लिए नेपाल के किस बैंक के साथ समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर किए हैं? ये किए एनबीआई यानी नेशनल बैंकिंग इंस्टीट्यूट के साथ। ठीक है, चलिए, तो ये आपको फैक्ट याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा यदि आप रेलवे ग्रुप डी का आपका एग्जाम है तो रिवीजन के लिए बेहतरीन नोट्स, Pdf notes तैयार किए गए हैं एल बुक पब्लिशर द्वारा। बुक का लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल गया है, मिल जाएगा आपको, तीस रुपये की बुक आप परचेज कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, विश्व बैंक मानव पूंजी सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो विश्व बैंक मानव पूंजी सूचकांक में भारत को इसमें स्थान मिला है दोस्तों एक सौ पंद्रहवां। ठीक है, इंडेक्स रिलेटेड क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको बता दें कि विश्व बैंक ने विश्व विकास रिपोर्ट के हिस्से के रूप में मानव पूंजी सूचकांक जारी किया है और इस वर्ष विश्व विकास रिपोर्ट का व्यापक विषय क्या था? The changing nature of work. और इस रिपोर्ट के हिस्से के रूप में विश्व बैंक ने मानव पूंजी परियोजना लॉन्च किया है। इसके अलावा आपको बता दें कि एक सौ संतावन वन फिफ्टी सेवन देशों के लिए ये जो मानव पूंजी सूचकांक है, निर्माण किया गया है। भारत के लिए इसका अनुमान 0.44 है, ठीक है। इसमें भारत का स्थान एक सौ नंबर पर। और सिंगापुर अपनी सार्वभौमिक स्वास्थ्य देखभाल प्रणाली, शिक्षा, परीक्षा और परिणाम और जीवन प्रत्याशा के आंकड़ों के लिए अत्याधुनिक मूल्यांकन किए जाने के बाद सूची में शीर्ष है, ठीक है। तो फ़र्स्ट नंबर पर कौन है, टॉप पर कौन है, सिंगापुर है, ठीक है। तो ये आपको फैक्ट याद रखना है, ठीक है दोस्तों। तो मानव विश्व बैंक मानव पूंजी सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? ये मिला एक सौ पंद्रहवां स्थान। दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है विश्व बैंक की, तो वर्ल्ड बैंक के बारे में आपको बता देते हैं। वर्ल्ड बैंक की स्थापना कब हुई थी? जुलाई 1945 में, ठीक है। जुलाई 1945 में की स्थापना हुई थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी अमेरिका में। कितने सदस्य हैं विश्व बैंक में? तो 189 कंट्रीज हैं, ये आपको याद रखना, मेंबर हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा आपको बता दें संयुक्त राष्ट्र के पुनर्निर्माण और विकास कार्यों के लिए ऋण देकर पूंजी की व्यवस्था करना इसका कार्य है। वर्तमान प्रेसिडेंट कौन है वर्ल्ड बैंक के? जिम योंग किम है, ठीक है। विश्व बैंक के वर्तमान प्रेसिडेंट कौन है? जिम योंग किम, ठीक है। तो विश्व बैंक मानव पूंजी सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? इसमें मिला है एक सौ पंद्रहवां स्थान। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ, किस देश ने मौत की सज़ा को समाप्त करने का फैसला किया है? तो ये किया है मलेशिया ने, मलेशिया सरकार ने। आपको बता दें कि मलेशिया मंत्रिमंडल ने मौत की सज़ा को समाप्त करने का फैसला किया है। संचार और मल्टीमीडिया मंत्री गोविंद सिंह देव ने कहा कि सरकार ने इस अभ्यास के मजबूत घरेलू विरोध के बाद मौत की सज़ा को समाप्त करने का फैसला किया है। वर्तमान में मलेशिया में मौत की सज़ा हत्या, अपहरण, आग्नेय अस्त्रों और नशीली दवाओं की तस्करी, कब्जे और अन्य अपराधों के लिए अनिवार्य थे। मलेशिया की बात करें तो राजधानी है कुआलालंपुर, करेंसी है मलेशियाई रिंगिट, ठीक है। तो किस देश ने मौत की सज़ा को समाप्त करने का फैसला किया? किया मलेशिया ने। मलेशिया को जो वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं दोस्तों वो है महाथिर मोहम्मद। महाथिर मोहम्मद वर्तमान में पीएम है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, निम्नलिखित में से देश में शंघाई सहयोग संगठन की सत्रहवीं सी एच जी बैठक आयोजित की गई है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी तजाकिस्तान में, ठीक है। आपको बता दें कि विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने ग्यारह और बारह अक्टूबर को तजाकिस्तान की राजधानी दुशांबे में शुरू हुए शंघाई सहयोग संगठन की सरकारी बैठक सत्रहवीं परिषद में भाग लिया है, ठीक है। तो निम्नलिखित में से किस देश में शंघाई सहयोग संगठन की सत्रहवीं सी एच जी बैठक आयोजित की गई है? तजाकिस्तान में, ठीक है। कहाँ पे? तजाकिस्तान की राजधानी दुशांबे में, ठीक है। शंघाई एस सी ओ का फुल फॉर्म क्या है? शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन। एस सी ओ का हेडक्वार्टर है बीजिंग चाइना में, ठीक है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित में से किस नदी के लिए पहली बार केंद्र सरकार ने न्यूनतम मात्रा में पानी के प्रवाह को अनिवार्य किया है? गंगा, ऑप्शन एक राइट हो जाएगा गंगा। आपको बता दें केंद्र ने गंगा नदी का न्यूनतम पर्यावरणीय प्रवाह निर्धारित कर दिया है। इसका मतलब यह है कि अब हर मौसम में गंगा नदी में पर्याप्त जल उपलब्धता रहेगी। बता दें कि गंगा देश की पहली नदी जिसका ई फ्लो निर्धारित किया गया है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, पैरा एशियाई खेल दो अठारह निम्नलिखित में किस देश में आयोजित किया गया?
इंडोनेशिया में। आपको बता दें कि भारत ने एशियाई पैरा खेलों में आठ अक्टूबर को तीन पदक जीते, स्वर्ण पदक जीते, जिसमें एथलीट संदीप चौधरी का विश्व रिकॉर्ड के साथ स्वर्ण पदक भी शामिल है। और अभी हाल ही में एशियन गेम्स भी कहाँ पे हुए हैं? इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता और पालेमबांग में। तो ये भी फैक्ट आपको याद रखना है। तो पैरा एशियाई खेल दो अठारह निम्नलिखित में किस देश में आयोजित किया गया? इंडोनेशिया में। चलिए अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन पूछा था बीपीसीएल किस राज्य में देश का पहला जैव ईंधन संयंत्र स्थापित करेगा? ये करेगा ओडिशा में। इसका राइट आंसर था सी। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और डिटेल में लिखा था। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का सवाल, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। हाल ही में किसे भारत का नया सॉलिसिटर जनरल नियुक्त किया गया है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आपको पूरे डिटेल के साथ लिखना है जानकारी, ठीक है। पूरे जैसे मैं आपको बताता हूँ उसी पूरे डिटेल के साथ लिखना है। यदि आपने कल का वीडियो देखा होगा तो आपको आंसर पता होगा। यदि आपने कल की वीडियो नहीं देखी, जस्ट यहाँ पे इन स्क्रीन में प्ले होगी, देख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। और यहाँ पे नोबेल प्राइज़ की ट्रिक देख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा, लगभग बहुत कम लोग कमेंट करते हैं, आज लगभग दो से तीन हज़ार स्टूडेंट कमेंट करेंगे, लाखों लोग देखते हैं लेकिन कमेंट बहुत कम आते हैं। प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा आप लोग, ठीक है। प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, वीडियो अच्छा लगा लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।